नमस्कार सभी किसान सातियों को आपके चैनल एडवान्स किसान पर आप सभीका आर्दिक स्वागत है मैं आज आपको बताने जा रहा हूं कि आपको नीबू के पोदे की कटिंग कि सतार któramesi करनी है यह मैं आपको एक प्रैक्टिकल दिखा रहा हूं यह हमारा पौदा है जो हमने आज से लगबग धाई मैने पहले इस पौदे को लगाया था और आज इसकी यह प्रोग्रेस है तो आज मैं इसकी एक हलकी सी कटिंग करने वाला हूँ जितनी भी नीचे की सूट्स बगरा हैं इनको मैं अठाऊंगा और इसके लिए मैं जो इन चीज आपको यह याद रखना है कि जो भी जिस भी आपको अठानी है जिस साका को उसे 45 मतलब 45 डिगरी के एंगल पर काटना अत्यनत आउश्यक है अब कटाई क्यों आउश्यक है कटाई आउश्यक इसलिए है क्योंकि जो इसका जो स्टैम है इसको हमें क्या करना है मज लकडी का सहारा लेता हूँ क्योंकि इसके आपको ओस दिये फाइदे भी है एक तो जो नीम का जो यह मैं यह ले रहा हूं साका इस पर एक तो क्या है मुझे दिमक जैसे ट्रमाइट की कोई समस्या नहीं मिलेगी ठीक है ना तो इस वज़ए से मैं इसको यूज करूंगा औ इसकी एक कैनोपी बनाना है ठीक है जब तक एक पोदे की अच्छी कैनोपी नहीं बनेगी जब तक उससे प्रोडेक्शन इतना अच्छा नहीं निकल पाएगा ठीक है तो मैं आपको बताता हूँ कि आपको किस तरह से इसका यूज करना है इस टूल्स का यूज करना है तो यह देखिए, आराम से मैंने easy way के अंदर इसको मैंने अठा दिया है, तो 45 डिगरी पे काटिए, थोड़ा सा प्रेस करना है, और यह बहुत ही जल्दी क्या हो जाएगा, बहुत ही अच्छी कैनों की बनकर इसकी तयार हो जाएगी, इस तरह से, देखो, यह 45 के अंगल पे काटा है, और देख लीजिए, इस तरह से आपको क्या करना है, इनको अठा देना है, यह पोदे के लिए क्या होती है, बहुत ही अच्छी चीज होती है, तो आपको इस तरह से अठा देना है, इन अतिरिक्त सूट को, जितने भी साकाएं हैं इनको आपको एक्स्ट्रा साखाओं को आठाना है और इसके बाद में एक सी ओसी का इसके क्या करना है चिड़काव अवश्य आपको करना होगा तो दन्यवाद किसान साती हूँ आगे नेक्ष्ट में बताऊंगा आपको कि एपल बेर के अंदर पहली कैसे की जाती है धन्यवाद अधि आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कीजिए ताकि हमारे आगे आम ही आने वाले वीडियो के सूचना आपको मिल सके धन्यवाद थेंक्यू सो मज जय हिन जय भारत जय किसान